आज का टॉपिक हैं Intensity of electric field near a uniform charge straight wire of a infinity length तो यह है क्या तो इसमें क्या है हमारे पास एक L length का wire है तो यह एक L length का wire है और इस L length के पास में Q charge है जो पूरी length पर distribute है तो इस L length के wire के पास में जो Q charge है अगर वो पूरी length पर distribute है तो इसका मतलब यह है कि इसमें linear distribution लगने वाला है तो अगर इसमें linear distribution लगने वाला है जो इस पर Q charge है यह Q charge इस L length के wire पर distribute है जो infinite length का है अगर infinity length का यह wire है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं? तो हमारे पास goss का rule apply करने का सबसेच तरीका ये है कि आप इस wire के चारो तरफ एक Gaussian surface draw करो ठीक है, Gaussian surface ऐसी draw होने चाहिए जिससे इस wire की length सभी points पर equal हो सभी points पर equal हो सभी points पर equal कैसे होगी तो हमने मान लिया कि हमारे पास ये एक infinity length का wire है और हम इसके चारो तरफ एक Gaussian surface draw करना चाहते हैं तो Gaussian surface कैसे हम draw करेंगे तो हमने मान लिया कि ये एक हमारे पास wire जो था ये इस wire को हमने एक Gaussian surface जो हमने imaginary बनाई है ये Gaussian surface इसकी middle में ये था और हमने इसके चारो तरफ एक Gaussian surface draw कर दी ऐसे करके ठीक है और इसकी length infinite है बहुत लंबी सी ये length है तो ये जो हमने circle बनाया है ये circle ये circle क्या है ये Gaussian surface है जो इस wire के middle में है ठीक है middle में क्या है इसका प्रिटेक बिंदू जो प्रिटेक site है इसकी तो इसके middle में रहेगा means अगर हम Gaussian surface draw करें तो कुछ इस तरह से ये ऐसा दिख रहा है तो ये एक बन गया है इसकी length और इसकी length equal है ठीक है I think थोड़ा छोड़ा सा बन गया है यहां से cover कर लो ऐसे करके ऐसे करते हैं ये ये जो हमने cover किया है इसको ये cover ये Gaussian surface है तो ये है Gaussian surface Gaussian surface कैसी होती है imaginary part होता है simple सी बात है अब ये इस straight wire था अब अगर हमने इस Gaussian surface से cover कर दिया है तो ये बंद हो गया ठीक है अब close हो गई अब close surface हो गई इसके उपर q charge रखा हुआ था जो इस पर total distribute है ऐसे करके अगर ये totally distribute है तो हम जानते हैं कि linear distribution ठीक है इसलिए q is equal lambda into L ये क्या था linear distribution था बट अब हम इतनी सारी line पर जो दी हुई है इससे यहाँ पर याँ यहाँ पर हमें electric field मालो निकालनी है इस वाले wire से r distance पर r distance ये r distance है तो क्या जो ये wire हमने लिया था और जो Gaussian surface बनाई थी ये Gaussian surface जो हमने बनाई थी ये वाली Gaussian surface इससे ये वाला distance हर जगे पर equal है की नहीं है हर जगे पर equal होगा जैसे मैंने यहाँ पर wire लिया तो इसके उपर की surface भी equal है इधर की equal है नीचे की equal है साइट की equal है सारे point अगर ये middle में होगा सारे point equal रहेंगे means हम कहीं पर भी निकाल सकते है इस पूरे गोले पर जो हमने cylinder लिया है Gaussian surface cylindrical type की होगी हम यहाँ पर यहाँ पर यह किसी भी point पर electric field निकाल सकते है अब दूसरी बात अगर हम इस वाले point पर electric field निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर इसका charge length wire रखा हुआ है outside होगा तो हमने यह मान लिया कि अगर यह length थी तो यहाँ पर electric field है इधर की तरफ खेक है और अगर हम छोटे सी अव्यों की बात करें means dl की बात करें या da की बात करें तो इसका area vector da इधर की तरफ है outside दोनों एक सी same directions में है इधर ही इनके बीच का angle कितना हो जाएगा 0 degree हम किसी point पर निकाले वो 0 degree रहने वाला है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं हम gaussians अपने किश्ण आप gauss ला पड़ रहे हैं तो इसके according हम 2-3 points हैं सबसे पहले वही clear करते हैं हमाई पास कोई भी surface दी हुई है तो उस surface के according सबसे पहले हम क्या consider करते हैं सबसे पहले consider करते हैं कि आप Gaussian surface ड्रॉ करिए जो उस वाले surface से equal distance पर हो तो Gaussian surface दूसरा point क्या होना चाहिए angle between E and DA इनके बीच का angle देख लीजे कितना है E and DA ठीक है ठीटा निकालते हैं फिर देखते हैं कितना charge है total charge total charge calculate करते हैं तिसरा हो गया चौथा फिर close surface E, DA निकालते हैं ये तो निकालते हैं ना इसके बराबर क्या होता है आई तो होता है बस हो गया इतने फॉर्मले लगा कि आप कोई भी Gaussian surface के सब कुछ निकाल सकते हैं कोई भी application हो इतने हमें apply करने रहते हैं ठीक है अब इसके बाद में क्या आता है ये हमारत अतना आ गया हमने क्या-क्या निकाल लिया angle निकाल लिया अब यहाँ पर हमें चार्ज निकालना है ठीक है और area हमको पता होना चाहिए तो हमने मान लिया जिस Gaussian surface से हमने इसको cover किया है उसकी length L है ठीक है और इस L length का ये कैसा cylinder type का area कितना होता है तो cylinder type का area होता है 2 pi r into L इसकी length हमने L मान ली ये length जो है यहाँ से यहाँ तक की length है मान लो L ठीक है किके हमने इतने surfaces से cover किया है इसका area 2 pi r into L हो गया चार्ज distribute किया है हमने इतना तो चार्ज distribute DQ छोटे से चार्ज के लिए हम कितना distribution कर रहे है DL ठीक है ये हम एक small वाले की बात कर रहे है तो अब हमें यहाँ पर क्या निकालना है flux पहले flux देख लो कितना आ रहा है तो इसका flux हो गया B5 बराबर DA सही है अब टूटल लगा दो ठीक है ना कितना हो जाएगा E DA इंगल कितना है जीरो है ना तो इंगल जीरो पर यह हो जाएगा E इसका हो जाएगा DA DA का कितना लिख सकते हैं DA का इतना है E इतना है तो DA कितना हो जाएगा 2πR into DL ठीक है 2πR DL whole surface यहाँ पर कितना जाएगा flux net flux कितना आएगा Q by epsilon not ठीक है तो हमने अगर यह D phi के कॉर्डिंग लिया है तो D phi कितना हो जाएगा D Q by epsilon not whole surface के लिए बराबर यहाँ पर E 2πR यह DL यह कितना हो जाएगा only L ठीक है यह कितना हो जाएगा only Q तो यह हो जाएगा Q यह वाला epsilon not बराबर E 2πR ठीक है हमें क्या निकालना है तो हम इस वाले पॉइंट पर इस वाले पॉइंट पर यह किसी भी पॉइंट पर electric field निकालना चाहते है simple सी बात है हम कहीं भी निकाले उसकी direction सेम रहेगी तो अब देखो electric field E बराबर कितना आ जाएगा Q by L Q by L क्या था Q by L lambda था तो यह हो गया lambda 2 pi R तो 1 by 2 pi epsilon 0 2 pi epsilon 0 यह हो गया Q by L by R थेक है यह आ गया यह हमारे electric field का formula है अगर electric field total से भी ज्यादा है मतलब sorry जो हम यहाँ पर electric field देख रहे हैं E बराबर 1 by 2 pi epsilon 0 lambda by R यह lambda by R जो है यहाँ पर lambda क्या था charge distribution ठीक है अगर यह charge distribution है तो कितना charge distribute हुआ पूई सर्थेस में कितना सिफ lambda ना तो इसमें देखो इसमें Q तो है ही नहीं ठीक है अगर Q नहीं है तो E और R के बीच में एक graph बना जाहेगा अगर हम एक graph बनाए तो कैसे बनेगा तो हम graph बना लेते हैं इनके बीच में यह हमारा R distance है यह electric field है जो उपर की और ही प्रेजेंट है और distance R meter में धर की और है अब देखो अगर हमने Q charge का एक rod लिया होगा length ली होगी wire लिया होगा तो उस पर charge तो constant रहने वाला है पूरे experiment में ठीक है 2 pi epsilon naught यह भी constant होता है उस wire की length भी constant रहती है तो इतना जो part है इतना यह इतना part constant हो गया जब constant हो जाएगा कितना part constant हो गया हो गया हमारे पास formula यह बराबर के by r के constant है के की value कितनी है lambda by 2 pi epsilon naught 2 epsilon naught यह constant है इस graph के लिए ठीक है अब हम graph कैसे सोचे है कि कैसे कैसे बन रहा है तो मगर r दूरी पर बढ़ते जाते है तो एक ऐसी distance आती है जहां हम infinite पहुँच जाते है इंफिनाइट अगर हम infinite बहुच जाते है माण लो infinite का point यहां पर था मान लो ठेक है अच्छे तो infinite का point infinite तक होता है तो अगर हम r बढ़ेंगे तो e कम हो गया ज्यादा कम हो जाएगा ठेक है और अगर हम r को कम करेंगे तो क्या होगा तो हमने R को 0 कर दिया मानलो तो E कितना पहुच जाएगा मतलब R को 0 करना क्या है हम Rod के Just Pass में आ जाए मानलो यह हमारे पास एक Rod थी हम इस Rod के पास आ गए यहाँ पर अभी में Electric Field निकाल रहे थे हम कम करते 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 यहीं पर आ गए उस जगे पर Electric Field कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी ना यही ग्राफ बनाना है हमको तो यह हमारा Infinite Point है हम बढ़ते जाते हैं और बढ़ाते जाते हैं इसको मानलो यह ठीक है कुछ इस तरह से यह होता है यह समझ में आया मतलब अब यह ग्राफ यह नहीं रिप्रेजंट कर रहा है कि 0 पर आने पर जिरो हो जाता है बड़ एलेक्ट्रिक जब हम डिस्टेंस को कम कर देते हैं तो आर जिरो हो जाता है ठीक है आर जिरो हो जाने पर आर इसमें 0 कर दो यह इंफिनाइट हो जाएगा तो आर जिरो यह बहुत छोड़ी डिस्टेंस है माल लो तो यह इंफिनाइट को पहुचके ओपर चला जाएगा